दोस्तों, बिहार लोक सेवा आयोग के द्वारा जो है वो आपका अध्यापक नियुक्ति जो प्रतियोगिता परीक्षा है उससे रिलेटेड एक नोटिफिकेशन जारी किया गया है। इस नोटिफिकेशन में क्या बताया गया है उन सारी चीज़ों को हम लोग यहाँ पे डिटेल में बताएंगे। जैसे देखो, यहाँ पे सीधा बताया गया कि जो आपका, जो आप प्राइमरी टीचर हैं, माध्यमिक हैं या उस माध्यमिक हैं, जो भी इसके अभ्यर्थी हैं, उन जो जिन्होंने एग्ज़ाम दिया है तो उनसे रिलेटेड ये नोटिफिकेशन है। आपको मालूम होगा कि चार सितंबर से जो है वो document verification का डेट दिया गया है। तो उस document verification में जो है सारी चीज़ें आपका सही हो, किसी तरीके का कोई त्रुटि ना हो, जिससे कि प्रोसेस में जो है कोई व्यवधान ना हो। इसीलिए जो है आयोग के द्वारा एक मौका दिया गया है उन लोगों को जिनके जिन्हें जो है फॉर्म भरने में कोई दिक्कत हो गया होगा या फिर गलती से कुछ चीज़ें जो है वो उनके द्वारा फिल हो गई है, तो उसे सुधारने का जो है आयोग ने एक मौका दिया है। देखो, हर चीज़ जो है आप इसमें नहीं सुधार सकते, लेकिन हाँ कुछ छोटी छोटी चीज़ें जो कि गलत हो जाती है उसी सुधारने का यहाँ पे मौका दिया गया है आयोग के द्वारा। जैसे यहाँ पे सीधा लिखा हुआ है कि जन्म तिथि, दिव्यांगता की प्रकृति, आरक्षण कोटि, जाति, पता, शैक्षणिक या प्रशैक्षणिक योग्यता को जो है आप चेंज कर सकते हैं। और ये चेंज कब कर सकते हैं, तो एक सितंबर से लेके जो है तीन सितंबर तक ही ये आप चेंजेस कर सकते हैं। और इससे रिलेटेड जो भी दस्तावेज है आपने अपलोड किए हैं उससे आप मिलान कर सकते हैं। देखो यहाँ पे दो चीज़ें हैं, जैसे कि आपका डेट ऑफ बर्थ गलत हो गया और आपने जो डॉक्यूमेंट लगाया होगा, चाहे आप टेंथ का जो आपने सर्टिफिकेट लगाया वहाँ पे जो आपका डेट ऑफ बर्थ क्लियर बताया हुआ है, ठीक है, लेकिन जो आप फॉर्म भर रहे थे वहाँ पे मिस्टेक हो गया, तो वो आप आराम से चेंज कर सकते हो क्योंकि उसका डॉक्यूमेंट वहाँ पे सही लगा हुआ है, ठीक है। दिव्यांगता की प्रकृति है कि मान लो अगर कोई ओ एच ऑर्थो वाला है और उसने जो है ऑर्थो का डॉक्यूमेंट लगाया है, लेकिन गलती से जो है उसने कुछ और सेलेक्ट कर लिया हो, तो वो अपना जो है जाके उसे वापस से ऑर्थो कर सकता है। उसी तरीके से आरक्षण कोटि का है कि अगर कोई भी बीसी का है और उसने जो है बीसी का डॉक्यूमेंट भी अपलोड किया है, ठीक है, लेकिन वो क्या है कि गलती से उसने बीसी के जगह पे ईबीसी सेलेक्ट हो गया हो या फिर उससे एससी या एसटी कुछ और सेलेक्ट हो गया हो, तो उस चीज़ को जो है वहाँ पे जाके अब वो सुधार कर सकता है। कारण ये है कि उसका जो डॉक्यूमेंट है वो आरक्षण कोटि का बीसी का वो उसका अपलोड हो चुका है, ठीक है, तो उससे रिलेटेड आप वहाँ पे सुधार कर सकते हो। ये चीज़ यहाँ पे बताया गया कि अपलोडेड जो दस्तावेज है उस दस्तावेज के अकॉर्डिंग जो है आप चीज़ों को परिवर्तन कर सकते हो जो अपलोड किया जा चुका है। उसी तरीके से जाति का है कि जाति में अगर आपने कुछ गलती डाल दी है तो वो भी आप चेंज कर सकते हो, लेकिन वो चेंजेज वही होगा होना चाहिए जो कि आपने उससे रिलेटेड डॉक्यूमेंट अपलोड किया है। बात है कि यहाँ पे आप नए डॉक्यूमेंट अपलोड नहीं कर सकते, ये चीज़ यहाँ पे साफ मना कर दिया गया कि नया चीज़ जो है आप अपलोड नहीं कर सकते।
ठीक है, ये चीज़ बोला जा रहा है। फिर आगे बताया जा रहा है कि अपलोड किए गए दस्तावेज के आधार पर प्रविष्टियों में सुधार कर त्रुटि रहित किया जा सकता है। और जो अपेयरिंग के कैंडिडेट हैं, अपेयरिंग कैंडिडेट अगर उनके पास जो है योग्यता संबंधी प्रमाण पत्र उपलब्ध हो गया है तो उनको बोला जा रहा है कि आप यहाँ पे अपलोड कर सकते हैं। ठीक, ये चीज़ बताया जा रहा है। फिर इसे रिलेटेड बोला जा रहा है कि और चीज़ जो डिटेल है वन टू फाइव के लिए वो बाद में आयोग के द्वारा दिया जाएगा। साथ ही ये भी बताया गया है कि जो अपलोड किए गए दस्तावेज हैं, ठीक है, उसमें कोई भिन्नता नहीं होनी चाहिए। कारण क्या है कि जब आपका जो है चार सितंबर से जब document verification होगा तो उसमें अगर कोई चेंजेज आता है तो एक तो उसके ऊपर अब बोला जा रहा है कि वो आगे की कार्रवाई की जाएगी और वो अब पहले से ही जो है वो रेस से बाहर हो जाएंगे। ठीक है, इसलिए यहाँ पे सीधा एकदम बोल्ड में बताया जा रहा है कि अपलोड दस्तावेज के अनुसार प्रविष्टि रहने पर अर्हता प्रभावित तो हो सकती है अगर वो प्रविष्टि नहीं है तो। ठीक, तो जो भी चीज़ें अगर आपका छोटा छोटा चीज़ अगर कुछ गलती हुआ है तो आप उन चीज़ों को यहाँ पे चेंजेस कर सकते हैं। उसका जो लिंक है वो आपका एक्टिवेट हो जाएगा एक सितंबर से। और आपको कुछ नहीं करना है, आप जो लॉगिन करते हो, लॉगिन करने के बाद जब आप जाओगे तो वहाँ पे आपको एडिट का ऑप्शन मिल जाएगा। लेकिन सिर्फ यही चीज़ें जो है आपका एडिट हो सकता है, बाकी जो चीज़ें हैं वो आपका उसमें कोई चेंजेस नहीं होगा। आप इस लाइन में देख सकते हो, बोला जा रहा है कि उक्त वर्णित प्रविष्टियों के अतिरिक्त अन्य प्रविष्टियों को परिवर्तित करने का विकल्प नहीं है। ठीक है, जितनी चीज़ें ऊपर में बताई गई है उसी में चेंजेस किया जा सकता है, इसके अलावा और कोई चेंजेस नहीं किया जा सकता। तो एक बार आप फिर से उन चीज़ों को समझ लें कहाँ कहाँ आप चेंजेस कर सकते हो। जैसे जन्मतिथि अगर गलत हो गया है तो वहाँ चेंजेस कर सकते हो, दिव्यांगता की प्रकृति में चेंजेस कर सकते हो, आरक्षण कोटि में कर सकते हो, जाति पता, शैक्षणिक और प्रशैक्षणिक योग्यता, इन सारी चीज़ों में आप जो है चेंजेस कर सकते हो। इसके अलावा और जो आप चेंजेस है वो नहीं कर पाएंगे। लेकिन हाँ, ये सारी चेंजेस जो है आपने जो डॉक्यूमेंट अपलोड किया है उस अपलोड डॉक्यूमेंट के अकॉर्डिंग ही होना चाहिए। उम्मीद है ये आपको क्लियर हो गया होगा। तो आप अगर ऐसा कुछ भी गलती हुआ है तो आप इसे जो है सुधार कर ले और अपने दोस्तों को भी इसे शेयर करें ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक ये मैसेज जा पाए और वो अपना जो है जो भी उनकी त्रुटि हुई है वो सुधार कर लें। Thank you.